हेलो एवरीवन, स्वागत है सभी का फिर से Ramanujan school of studies zero to infinity में। कल मैं वीडियो नहीं अपलोड कर पाया, थोड़ा सा नेट का प्रॉब्लम चल रहा था तो इसलिए वीडियो अपलोड नहीं कर पाया। बट चलिए स्टार्ट कंटिन्यू करते हैं अपना लेक्चर जो हमारा भी चल रहा है वो mathematics में यूपीएससी के पेपर का जो जनरल स्टडीज पेपर है 2021 में, उसमें हम लोग mathematics का सेक्शन कर रहे हैं। जैसा कि अभी तक आप लोगों को पता चल गया होगा, जो बच्चे नए हैं वो प्लीज वीडियो को देखिए पूरा अच्छे से समझिए, देखिए, और अच्छा लगता है तो फिर सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है। सब्सक्राइब करने से क्या होगा, जो भी वीडियो मैं बनाऊंगा उसका नोटिफिकेशन अगर, अगर आप नोटिफिकेशन बटन ऑन करते हैं तो आपके पास पहुंच जाएगा। और ये सिस्टमैटिक वे से एग्जामिनेशन जब तक नहीं हो जाता है तब तक हम लोग करेंगे। इसके बाद हम लोग 2021 के पेपर होने के बाद फिर हम लोग 2020 का पेपर करेंगे। जो जो सैंपल पेपर, ये जो जो पेपर हमें यूपीएससी का मिल जाएगा उस सभी का करेंगे। अगर आप ये सारा सीरीज पूरा अच्छे से कर लेते हैं तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपका जो है ना मतलब बिल्डअप हो जाएगा, कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा। जो भी mathematics का जो पेपर होगा इसमें आप आराम से क्वेश्चंस कर पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है हमारा 46, एलआर का क्वेश्चन है, लॉजिकल reasoning का क्वेश्चन है। सो धीरे धीरे करेंगे, आपको समझ में आएगा। एक कह रहा है हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी आंसर है। एक ग्राम में आधे नगरवासियों के अपने घर है, मतलब जितने भी जनसंख्या है विलेज में, half of the village of a certain village, half of the villagers of a certain village have their own house, मतलब आधे के पास अपना घर है। तो मान लेते हैं यहाँ पे कि टोटल मान लेते हैं, ध्यान समझिएगा कि जो पॉपुलेशन है विलेज का वो एक्स है, ठीक है। एक्स का आधा मतलब एक्स बाई टू, ठीक है। अगर एक्स बाई टू करें तो ये जो है इसका अपना घर है, मतलब ओन हाउस, ठीक है, ओन हाउस है। एक्स बाई टू के पास ओन हाउस है। अब इसके बाद ये कह रहा है कि 1/3 ग्रामवासी साक्षर है। अब कह रहा है कि एक्स बाई थ्री, चलिए यहां लिखते हैं ओन हाउस कितना है, एक्स बाई टू। अब कह रहा है साक्षर मतलब लिटरेट कितने हैं, लिटरेट है एक्स बाई थ्री, ठीक है। और कह रहा है फोर ओवर फाइव ग्रामवासियों की आयु 25 वर्ष से कम है। तो एज, एज जो है, age less than 25 year, ये है फोर ओवर फाइव एक्स, ठीक है। अब क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित कथनों में कौन सा निश्चित रूप से सही है। अब कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पे, चार स्टेटमेंट है और ये हमें बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट डेफिनेटली सही है। अब कह रहा है all the villagers who have their own own house are literate. Literate कितना है, एक्स बाई थ्री, ठीक है, लिटरेट कितना है एक्स बाई थ्री, मतलब एक्स बाई टू और एक्स बाई टू, मतलब एक्स बाई टू के पास अपना घर है, ओन हाउस, और एक्स बाई टू के पास अपना घर नहीं है, आधे के पास अपना घर नहीं है। तो ये कितना है, एक्स बाई टू कितना है, फिफ्टी परसेंट। फिफ्टी परसेंट जो है जिसके पास अपना घर है और फिफ्टी परसेंट के पास अपना घर नहीं है। अब ये कह रहा है कि एक्स बाई थ्री कितना हो जाता है, परसेंटेज में निकालेंगे थर्टी थ्री परसेंट। तो ये कह रहा है पहला ऑप्शन कि all the villagers who have their own house are literate. क्या जिसके पास अपना घर होगा क्या वो लिटरेट होगा? मतलब ये जो एक्स बाई थ्री है थर्टी थ्री परसेंट, क्या ये पचास परसेंट में होगा? तो ये पचास परसेंट में हो भी सकता है या फिर ये दूसरे पचास परसेंट में भी हो सकता है, कोई जरूरी नहीं है कि ये पहले वाले पचास परसेंट में हो। इसका मतलब है कि ये पहला ऑप्शन जो है ये गलत होगा। इसी तरह से क्वेश्चन करना है अपना लॉजिक लगा के। अब कह रहा है some villager under twenty five year are year of age are literate. कुछ ऐसे विलेज, विलेजर हैं, मतलब गांववासी है जो कि पच्चीस साल से कम है और वो लिटरेट। अब यहाँ पे देखिए पच्चीस साल से कम कितना, फोर बटा पांच एक्स, मतलब अगर परसेंटेज में निकालेंगे तो सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो अस्सी परसेंट, तो अस्सी परसेंट विलेजर्स ऐसे हैं जिसमें पच्चीस साल से कम वाले विलेजर्स ऐसे हैं जिसमें some villagers are under twenty five year as are the age of are literate. ठीक है, अब ये कह रहा है कि यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट, जैसे यहाँ पे हमने लिखा फोर ओवर फाइव, तो ये हमारा एट्टी परसेंट हो गया और ये हो गया ट्वेंटी परसेंट। ट्वेंटी परसेंट क्या हो जाएगा, one over five, one over five बचा हुआ ट्वेंटी परसेंट होगा, तो ये ट्वेंटी परसेंट है। तो एट्टी परसेंट पच्चीस साल से कम है, लेकिन ट्वेंटी परसेंट जो है पच्चीस साल से ऊपर है। अब ये कह रहा है कि कुछ विलेजर जो कि पच्चीस साल से कम के एज है लिटरेट है। अब देखिए ये जो अस्सी परसेंट है ये दोनों में होगा, इसका मतलब है कि अगर मैं ये कहूं कि जो लिटरेट है, ठीक है, अगर पचास परसेंट में भी होगा, देखिए ध्यान से, अस्सी परसेंट ये है तो अस्सी परसेंट में ये पचास परसेंट हो गया, तो अस्सी परसेंट में दस परसेंट बीस परसेंट तो क्या है पच्चीस परसेंट से ऊपर है। इसका मतलब है इस पचास परसेंट में जो अगर हम आधा आधा करेंगे चालीस परसेंट चालीस परसेंट इधर जाएगा, मैक्सिमम अगर पचास परसेंट भी हम लोग दे दे तो कुछ तीस परसेंट इसमें बच जाएगा। तो कुछ तो विलेजर ऐसे होंगे जो कि जो पच्चीस साल से कम के होंगे और वो लिटरेट होंगे। ठीक है, तो ये ऑप्शन बी जो है सही है। अब सेकंड थर्ड करा only half of the villager who are cultivate paddy are literate. अच्छा, यहाँ पे आ, और भी कुछ है, यहाँ पे एक बटा पांच ग्राम ग्रामवासी धन धान की खेती करते हैं, तो मतलब इसी में बीस परसेंट जो है वो कह रहा है धान की खेती कर रहे हैं, तो only half of the villager who cultivate, मतलब दस परसेंट जो विलेजर हैं जो धान खेती करते हैं वो लिटरेट है। क्या ये सही है? ये कोई जरूरी नहीं है कि ये सही है, क्योंकि ये दस परसेंट ये एक्स बाई टू में भी आ सकता है, ठीक है, डेफिनेटली नहीं है। लेकिन बी वाला ऑप्शन क्या है, डेफिनेट है। अब यहाँ पे कह रहा है no villager under twenty five year of the age has its own house, ये, ये तो होगा ही नहीं कि यहाँ पे ओन हाउस कितना है, फिफ्टी परसेंट है, और यहाँ पे कह रहा है कि ट्वेंटी पर, एट्टी परसेंट जो है पच्चीस साल से कम का है। इसका मतलब है कि ये जो पच्चीस साल से कम का है उसमें से किसी न किसी विलेजर का, गांववासी का जो है अपना घर जरूर होगा, तो ये ऑप्शन डी भी गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन बी वाला जो है ये बहुत ही, ये पूरा हंड्रेड परसेंट सही होगा। तो आप लॉजिक लगा के क्वेश्चंस को कर सकते हैं, आराम से आप क्वेश्चन को कर पाएंगे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो कथनों और एक प्रश्न पर विचार कीजिए। दो स्टेटमेंट गिवन है और इसके बाद कह रहा है कि एक, आ, एक क्वेश्चन है, तो इस पे विचार करने के लिए बोल रहा है। स्टेटमेंट वन कह रहा है कि the last day of the month is Wednesday, मतलब किसी भी मंथ का लास्ट डे वेंसडे हो सकता है। और इसके बाद कह रहा है the third Saturday of the month was seventeenth day, ठीक है, दो चीज दिया हुआ है। एंड क्वेश्चन कह रहा है what day is the fourteenth of the given month. अगर पहला स्टेटमेंट की हम बात करें, ठीक है, अब यहाँ पे कह रहा है मंथ जो है ये कौन सा मंथ है ये गिवन नहीं है, ओके। तो अगर मंथ गिवन नहीं है तो मंथ ट्वेंटी एट का भी हो सकता है, ठीक है, अगर लीप ईयर होगा तो फरवरी ट्वेंटी नाइन का होगा या तीस का होगा या फिर इकतीस मंथ होगा, ये चार डेट हो सकता है, ओके। अब पहला क्वेश्चन ही है, इस स्टेटमेंट से अगर क्वेश्चन देखिए what day of the fourteenth of the given month, तो लास्ट यहाँ भी हो सकता है सैटरडे, यहाँ भी हो, सॉरी वेंसडे यहाँ भी हो सकता है, उनतीस को भी वेंसडे हो सकता है या तीस को भी या इकतीस को भी वेंसडे हो सकता है। तो इस हिसाब से अगर हम देखें कि चौदहवां दिन कौन सा होगा, हम डिसाइड नहीं कर पाएंगे कि चौदहवां दिन कौन सा होगा। तो पहले स्टेटमेंट से हम क्वेश्चन को आंसर नहीं कर पाएंगे। अब कह रहा है the third Saturday of the month was seventeen day, तो सत्रहवां दिन जो है इसमें थर्ड सैटरडे है, थर्ड सैटरडे। तो सत्रह के बाद अगर हम देखिए सेवनटीन्थ हो गया, फिर इसमें छह जोड़ेंगे, ये अगर ये सैटरडे है तो अगर ये छह जोड़ेंगे तो तेईस हो जाएगा, सत्रह तीन बीस तीन तेईस, तो चौबीस को ये हमारा आ, क्या हो जाएगा, छह दिन के बाद फिर से हमारा सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, शनिवार रविवार सोमवार मंगलवार बुधवार शुक्रवार शनिवार, फिर ये चौबीस तारीख को तेईस तारीख तक क्या होगा, शनिवार होगा, फिर चौबीस तारीख को ये संडे हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, तो ये फोर्थ सैटरडे हो जाएगा, यहाँ पे तेईस को फोर्थ सैटरडे हो जाएगा, और फिर छह दिन उनतीस को करेंगे तो फिफ्थ सैटरडे होगा। लेकिन यहाँ पे कह रहा है सत्रहवां दिन जो है सैटरडे है, तो चौदहवां दिन क्या होगा, तो चौदहवां दिन एक दो तीन, तो ये पंद्रह, ये सॉरी ये सोलह, ये पंद्रह और ये चौदह। चौदह दिन क्या हो जाएगा, चौदहवां दिन क्या हो जाएगा, अगर ये सैटरडे है तो ये फ्राइडे, ये थर्सडे और ये वेंसडे, तो चौदहवां दिन वेंसडे होगा। अगर स्टेटमेंट टू को हम देखें तो हम बता सकते हैं कि चौदहवां दिन वेंसडे होगा, ठीक है। तो statement one is sufficient to answer the question, नहीं। Statement two alone is sufficient to answer the question, yes. अगर दोनों स्टेटमेंट को क्लब करेंगे तो फिर पहला स्टेटमेंट के हिसाब से हम नहीं बता पाएंगे कि कौन सा डेट होगा, ठीक है, कौन सा दिन होगा चौदहवां, ओके, क्योंकि अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस किसी भी दिन हमारा ये सैटरडे आ सकता है, वेंसडे आ सकता है। तो ऑप्शन सी भी सही नहीं होगा और ऑप्शन डी भी सही नहीं होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही होगा। ध्यान से देखेंगे क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है। चलिए ये हम लोगों ने कर लिया। अब जो है यहाँ पे क्वेश्चन है कि क्वेश्चन नंबर 48, देखिए इस क्वेश्चन को अगर आपको करना है ना तो मैं भी इसको सॉल्व कर देता हूं, बट इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम लोग ऑलरेडी एक बहुत ही प्यारा सा वीडियो कैलेंडर को अपलोड कर चुके हैं बहुत पहले, मतलब जब ये स्टार्ट हुआ था ये सीरीज, जब हम 2022 का पेपर कर रहे थे तो स्टार्टिंग में ही हम लोग कैलेंडर को अपलोड किया था। तो प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप जाइए, और आपका नीड भी है ये चीज, क्योंकि ये क्वेश्चंस आते हैं। अगर आप वो लेक्चर बहुत ही ध्यान से देख लेना तो आप कैलेंडर में किसी भी डेट का आप डे निकाल सकते हैं, और यहाँ पे कोई ट्रिक नहीं है इसमें। अगर आप उस वीडियो को देखिएगा तो ऐसा नहीं है कि उसमें ट्रिक है या क्या है, वहां पे सभी कॉन्सेप्ट है। थोड़ा सा वीडियो हल्का सा लेंदी होगा, मतलब दस से दस मिनट का लगभग होगा, दस या बारह मिनट का वीडियो होगा आई थिंक, मुझे जहां तक याद है, और थोड़ा सा कॉन्सेप्ट भी उसमें उसी तरह से है। तो आप अगर उसे देख लेते हैं ना तो किसी भी तरह का क्वेश्चन अगर कैलेंडर से आता है ना, आप आराम से कर सकते हैं, चाहे कितना भी टफ हो, राइट। चलिए फिलहाल इस क्वेश्चन को करते हैं और इसके पीछे जो भी लॉजिक है थोड़ा सा डिस्कस अभी हम लोग करेंगे यहाँ पे, ऐसा नहीं कि नहीं छोड़, छोड़ देंगे। देखिए जब भी कोई डेट गिवन हो, ठीक है, तो डेट अगर आपको पता है तो आप उसका डे निकाल सकते हैं, या डिफरेंस ऑफ डेट गिवन है तो आप डे निकाल सकते हैं। इस सब के पीछे सिर्फ एक ही बेसिक कॉन्सेप्ट है, number of odd days. Number of odd days होता क्या है कि जितना भी डेट तक, किसी डेट तक जितने भी डेज आए ना, उस डेज को हमें ऐड करना है और सात से डिवाइड करना है। सात से डिवाइड करने के बाद जो शेष आएगा वो हमारा ऑड डेज कहलाता है। सात से क्यों डिवाइड करते हैं? क्योंकि पीरियड, पीरियड ही डे का सात दिन का है, मतलब हर सात दिन के बाद अगर हम संडे से चले, ठीक है, तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और सेवेंथ डे क्या फिर संडे, मतलब हर सातवें दिन वही दिन, दिन आ जाता है। समझिए बात को, तो इसलिए सात से डिवाइड करते हैं। तो how to find the odd days, तो आ, क्योंकि जो ईयर्स होते हैं उसमें कुछ ईयर्स लीप ईयर होते हैं जो कि 366 डेज के होंगे और कुछ ईयर जो है हमारा नॉन लीप ईयर होंगे। तो ऑड डेज फाइंड करने में ये leap year non leap year बहुत बड़ा रोल प्ले करता है और बहुत सारे स्टूडेंट गलती कर देते हैं। क्यों? क्योंकि आप आ, ये कहा जाता है, आप लोगों को ये भी पता होगा कि हर फोर्थ, मतलब अगर दो हजार उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अगर हम बात करें कि 2000 अगर लीप ईयर है, ठीक है, तो 2004 भी लीप ईयर होगा और उन्नीस सौ छियानवे भी लीप ईयर होगा, आप कैलेंडर में देख सकते हैं। लेकिन अगर उन्नीस सौ, दो, उन्नीस, अठारह सौ छियानवे लीप ईयर है तो क्या 1900 लीप ईयर होगा? आप जाके चेक कीजिएगा और आपको मतलब आश्चर्य में आ जाइएगा कि नहीं, हर 4 साल के बाद लीप ईयर नहीं आता है, ठीक है। तो 1900 लीप ईयर नहीं होगा। इसके पीछे रीजन जो भी है वो मैं डिस्कस करूंगा, वो मैं आपको बताऊंगा। पहले आप ये समझिए कि लीप ईयर कब आता है। हर 4 साल के बाद लीप ईयर आता है, लेकिन उससे पहले सेंचुरी, जो सेंचुरी होगा, जो हमारा मान लीजिए 400 होगा, फिर 400 के बाद 800 होगा, ये सेंचुरी है, जैसे हम 8वीं शताब्दी कहते हैं, 9वीं शताब्दी कहते हैं, फिर 1200 होगा, ठीक है, फिर 1600 होगा, और अभी चल रहा है कौन सा सेंचुरी हमारा, 2000 वाला सेंचुरी चल रहा है, 2000 से 3000 के बीच में, ठीक है। तो 2000 जो सेंचुरी होगा, ठीक है, अभी तो 21वीं शताब्दी चल रहा है, तो वो सेंचुरी जो 400 से डिवाइड होगा वो हमारा लीप ईयर वाला सेंचुरी होगा। आपको ये ध्यान में रखना है। और जो 400 से डिवाइड नहीं होगा तो बचा हुआ कौन सा हो गया, 100, बचा हुआ 200, बचा हुआ 300, 500, 400 तो होगा नहीं, फिर 600। तो ये सब जो है किससे 400 से डिवाइड नहीं होता। हालांकि ये सारे सेंचुरी 4 से डिवाइड हो रहे हैं, लेकिन ये कोई जरूरी नहीं है कि जो साल 4 से डिवाइड होगा वो लीप ईयर होगा। अगर वो साल सेंचुरी में आएगा, अगर वो 4 से डिवाइड होता है और 400 से डिवाइड नहीं होता, 400 400 से, तो वो लीप ईयर नहीं होगा। और जो लीप ईयर होता है उसमें हमने कैलकुलेट किया था कि जो सेंचुरी लीप ईयर में आएगा वो उसमें ऑड डेज 0 हो जाएगा, मतलब 400 तक ऑड डेज 0, फिर 800 तक ऑड डेज 0, फिर 1200 तक ऑड डेज 0, फिर 1600 तक ऑड डेज 0, फिर 2000 तक ऑड डेज 0। मतलब कोई भी अगर 2000 तक की बात करें ना, ठीक है, 2031 दिसंबर तक, तो जितने भी डेट आएंगे उसको 7 से डिवाइड करेंगे तो कोई भी शेष नहीं आएगा। तो नंबर ऑफ ऑड डेज क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा। ओके, आगे चलते हैं। तो हमारे पास क्वेश्चन है 2027। सो 2027 कंप्लीट नहीं है, तो हम लोग क्या लिखेंगे, 2027 को ऐसे लिखेंगे, ठीक है। मैं ये पूरा मेथड बता रहा हूं, ट्रिक नहीं बता रहा हूं। एक तो 2000, 2000 के बाद फिर 26 साल आएगा और फिर 26 साल के बाद 27वां साल, ये सेवन ट्वेंटी सेवेंथ ईयर आएगा, ठीक है।
ओके, 2000 में नंबर ऑफ ऑड डेज क्या हो जाएगा, जीरो, अभी मैंने बताया और डिस्कस भी किया थ्योरी वाले पार्ट में। अब ये 26 साल में, चूंकि 26 साल हर 4 साल के बाद लीप ईयर आता है, इसका मतलब है 6 साल तो ऐसे होंगे, छह चक चौबीस, जो कि लीप ईयर होंगे, और जो बाकी बचे हुए साल जो होंगे दैट इज 20, वो नॉन लीप ईयर होंगे। और 27वां साल में जनवरी फरवरी मार्च अभी चल ही रहा है, तो अभी 27वां साल को बाद में कैलकुलेट करेंगे। अब हमने ये भी देखा था कि लीप ईयर में कितना होता है, 366 दिन होते हैं। तो अगर 366 दिन को अगर हम 7 से डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना आएगा बच्चों, हमारा आएगा शेषफल 2। तो हर एक लीप ईयर में जो ऑड डेज आता है वो 2 आएगा। चूंकि 6 लीप ईयर है तो इसको 6 से मल्टीप्लाई करना होगा, तो टोटल 12 ऑड डेज आएगा। अब नॉन लीप ईयर, ये नॉन लीप ईयर है, नॉन लीप ईयर में कितने डेज होते हैं, 365। इसको अगर आप 7 से डिवाइड करेंगे तो शेष आएगा 1, रिमाइंडर आएगा 1। चूंकि 20 है, एक इंटू बीस मतलब 20 ऐसे साल है, तो इसमें कितने हो जाएंगे, 20 लीप ईयर हो जाएंगे, ठीक है। सो टोटल हमारे पास, सॉरी यहाँ पे 20, अ, ऑड डेज हो जाएंगे। सो टोटल हमारे पास इसको अगर हम जोड़ दें तो 32 ऑड डेज हो जाएंगे। तो 32 ऑड डेज को अगर हम 7 से डिवाइड करें तो 7 चौका 28 प्लस 4, तो अब यहाँ पे 26 साल तक ये जो शेष 4 बचा, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ ब्लैक से, तो ये 4 हमारा ऑड डेज 2026 तक हो गया। मतलब कि अगर दो हज़ार इकतीस, दो हज़ार छब्बीस तक, दो हज़ार छब्बीस तक ये हमारा क्या है, नॉन लीप ईयर होगा। अ, ती-, 31 दिसंबर तक अगर हम डिवाइड करेंगे तो हमारे पास 4 ऑड डेज आएगा। ओके, अब आते हैं सत्ताईसवां साल में। सत्ताईसवां साल में कितना है, जनवरी, जनवरी में 31 डेज, इसको 7 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, रिमाइंडर में 3। फरवरी कितना हो जाएगा, फरवरी हो जाएगा हमारा, आ, ये 2027 नॉन लीप ईयर है तो 28, इसको अगर हम डिवाइड करेंगे तो 0, जनवरी फरवरी मार्च में 31, फिर 3 आ जाएगा, मार्च अप्रैल में 30, ये हमारा आ जाएगा 2, अप्रैल मई में 31, ये हमारा आ जाएगा 3, जून में 30, ये हमारा आ जाएगा दो, अ, दो, जून जुलाई में, जून जुलाई में 31, ये हमारा आ जाएगा 3, जुलाई के बाद अगस्त में 31, ये हम, अ, जून जुलाई अगस्त, अगस्त में अगेन 31, 3, अगस्त के बाद सितंबर, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, अब जगह नहीं बचा, चलिए सितंबर, सितंबर में 30, 30 में आ जाएगा 2, और यहाँ पे अक्टूबर है, अक्टूबर में 10 है, ठीक है, तो अक्टूबर में 10 दिन है, इसको अगर हम डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, आ, 3 आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये सब जो ऑड डेज आया ना, फिर से इसे हमें सारे ऑड डेज को ऐड करना होगा, या फिर साथ साथ देखिए 3 3 6, 6 2 8, 8 3 11, 11 2 13, 13 3 16, 16 3 19, 19 2 21, 21 7 से डिवाइड हो गया, 7 से डिवाइड हो गया, कितना बचा हमारा शेष, अ, 0। अब हमारे पास 4 और 3 7, 7 भी हमारा क्या हो गया, 7 से डिवाइड हो गया। अब हमारे पास जो रिमाइंडर आ गया वो आ गया 0। मतलब कि टेंथ अक्टूबर की बात करें तो हमारे 2027 को हमारा जो है क्या ऑड डेज जीरो हो गया। अगर ऑड डेज जीरो हो गया तो वो क्या होगा, सॉरी सॉरी संडे। अगर ऑड डेज वन होगा तो वो हमारा मंडे, जितने ऑड डेज होंगे छह तक उसी तरह मंडे से सैटरडे तक, लेकिन जीरो है तो हमारा ऑड डेज हो जाएगा जीरो, तो हमारा जो डे आएगा वो आएगा रविवार। यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा संडे। थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस है, बट ये जो प्रोसेस है, ये जो हमारा कॉन्सेप्ट है, बहुत ही शानदार कॉन्सेप्ट है, आप आराम से कर सकते हैं, ज़्यादा कुछ ऐसा नहीं है कि अब पहले आप सेंचुरी पकड़ेंगे, ठीक है, हमने सेंचुरी पकड़ लिया, जीरो कर लिया जी। अब सेंचुरी के बाद जितना साल बचा उसमें हम ये देख लेंगे चार से डिवाइड होके कि कितने साल चार से डिवाइड हो जाए, मतलब चार के मल्टी जो भी आएंगे वो हमारा क्या आ जाएगा, नॉन लीप ईयर और लीप ईयर निकाल लेंगे, और जो बचा हुआ साल होगा उसमें जनवरी फरवरी करके हम और डेज निकाल लेंगे। तो इस तरह से हम लोग इस तरह के क्वेश्चन को बहुत ही आसानी वे में, आसान तरीके से कर सकते हैं। ये नहीं दस मिनट का क्वेश्चन हो गया तो आप समझिए थ्योरी भी दस पंद्रह मिनट का होगा। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आया होगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन और बहुत ही शानदार तरीके से हम लोगों ने इस क्वेश्चन को किया, और ऐसा क्वेश्चन पेपर में आता है। सो आप लोग जो है मतलब प्रिपेयर हो जाइए कि इस तरह का क्वेश्चन आता है तो आप लोग को छोड़ना नहीं है, थोड़ा सा भी ध्यान में नहीं रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में जनरल स्टडीज का ये क्वेश्चन है, अनुक्रम। अगेन यहाँ पे हमारे पास सीक्वेंस गिवन है और सीक्वेंस में कह रहा है कि दो, देख लेते हैं क्या सीक्वेंस। सीक्वेंस है two seven twenty two sixty seven two zero two, ज्यादा बराबर लिख दिया मैंने, टू जीरो टू, इसके बाद x और इसके बाद कह रहा है कि अठारह सौ बाईस। तो ये सीक्वेंस में ये x का मान क्या आएगा ये फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है। चलिए दिमाग लगाते हैं क्या आएगा। तो क्या कुछ दिमाग चला, क्या आएगा, चलिए देखते हैं। अगर हम इसका डिफरेंस देखें कितना है, पाँच का। अगर इसका डिफरेंस देखें तो कितना है, पंद्रह का। अगर इसका हम डिफरेंस देखें, देखिए ध्यान से, सात में से पाँच गया, आ, दो गया पाँच, और ये हो जाएगा छः, छः में से दो गया चार, आ गया लग रहा है पाँच, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस। अगर पैंतालीस तिया एक सौ पैंतीस हो गया तो बन ही जाएगा ये। तो सत बारह में से सात गया, सात पाँच बारह, और ये हो जाएगा दस, दस में से छः गया चार, एक सौ पैंतालीस, सॉरी नौ, नौ में से छः गया, ये बनेगा तीन, ठीक है, आ गया, ठीक है, अब यही हो गया। इसका मतलब क्या है कि पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस तिया एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस को तीन से मल्टीप्लाई अगर करते हैं तो चार सौ पाँच हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि पहले वाले में जो डिफरेंस है उसका तीन गुना ऐड हो रहा है, मतलब जो x होगा दो सौ दो, जो x होगा दो सौ दो प्लस एक सौ पैंतीस पहला वाला डिफरेंस गुने तीन, मतलब 202 प्लस 135 गुने तीन कितना हो गया 405। अगर यहाँ पे देखें हम तो ये 607 हो रहा है, क्या ऑप्शन में? हाँ 607 तो नजर आ रहा है, ऑप्शन ये। अब इसको हम चेक कर लेते हैं क्या आगे जो आएगा 1822 आएगा, तो ये अगर 145 हुआ, ठीक है, सॉरी ये 135 हुआ तो 135 मल्टीप्लाई बाई 405 हो जाएगा। यहाँ डिफरेंस 405 गुने तीन करेंगे तो चार तिया बारह सौ पंद्रह हो जाएगा, और 1215 में अगर हम आ, कितना 202 नहीं तीन करेंगे ना, चार सौ पाँच हो गया, ठीक है, तो 405, ओके, तो ये 607 आया। 607 में से 202 को अगर हम माइनस करेंगे तो पाँच जीरो और ये 405, 405 और गुने हमें तीन करना है, तो ये 1215 यही चीज आएगा। 1215 में 607 को ऐड करते हैं, 607, तो ये क्या हो जाएगा सात पाँच बारह के दो हाथ में 1822 आ गया जी, सही बात है। तो ये हमारा ऑप्शन 607 ही होगा, ऑप्शन सी सही होगा। तो सीक्वेंस का क्वेश्चन है, सीक्वेंस का क्वेश्चन इसी तरह का था, डिफरेंस का कभी कभी दो बार डिफरेंस करना, और एक क्वेश्चन में तो तीन बार करना पड़ा था, तो हमें कुछ पैटर्न मिला था। तो you have to find the pattern, कौन सा पैटर्न आ रहा है डिफरेंस करने के बाद, या ये कोई जरूरी नहीं है कि डिफरेंस ही आएगा, हो सकता है ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में भी आ जाए या ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में, लेकिन जनरली ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में बहुत कम होते हैं, ठीक है। तो जनरली अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में या उसके मल्टीपल में, पहाड़े के मल्टीपल में ही होते हैं, तो आप लोग को ध्यान रखना होगा। चलिए आज 50 क्वेश्चन तक हम लोगों ने कर लिया, कुछ ज़्यादा ही लेंदी हो जाता है एक्चुअली, सिर्फ क्वेश्चन का ऑप्शन बताना, आंसर बताना थोड़ा सा मेरे लिए टफ हो जाता है, बट टाइम उसमें कम लगेगा कि इसका आंसर है ये, या सॉल्व करके बस तुरंत आंसर टिक कर देना। मुझे समझाना भी होता है तो प्लीज़ आप थोड़ा सा टाइम दें, अगर मैं समझाऊंगा नहीं तो आपको समझ में अगर नहीं आएगा किस तरह से किया है तो फिर कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो थोड़ा सा टाइम आप लगाइए वीडियो में देखने में, ये आपके फ़ायदे के लिए ही है। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें हम लोग पाँच सात क्वेश्चन करेंगे नेक्स्ट। इसमें मतलब 80 तक तो क्वेश्चन ही होता है, काफ़ी क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिया है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, आ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Have a nice day. Preparation इस तरह करते रहिए। जय हिंद।